हेलो दोस्तों स्वागत आपका फ्रेंट इस्टेडी सर की चैनल में और दोस्तों आज की इस वीडियों में बात करेंगे पीटी के बारे में जैसा कि यूपी त्रिपलसी का जो भी अब रिकूर्ट्मेंट है वो पीटी के माध्यम से हो ही रहा है और पिछले साल से यह सिस्ट मिलते रहेंगे तो दोस्तों सबसे बड़ी चीज यह है कि आप लोग को पता कि सितंबर में पीटी का एक्जाम है लेकिन अब आयोग द्वारा जैसा कि नियूस पेपर के माध्यम से जो जानकारी मिली है वो यह है कि पीटी अब साल में दो बार आयोजित करवाया जाएगा यानि पीटी का जो एक्जाम से वो साल में दो बार आयोजित करवाया जाएगा इसके साथ ही दोस्तों अबडेट यह है कि यह जो वैलिड होगी वो एक पीटी तीन साल तक के लिए वैलिड होगी यानि कोई भी स्टूडेंट एक्जाम देता है यदि उसके मार्क्स परसान होने की और आपका जो यह सर्टिफिकेट होगा यह तीन साल तक के लिए वैलिड होगा हाला कि दोस्तों अभी यह नियूस पेपर में ही बना हुआ है चर्चा अभी आयोग द्वरा कब तक इसका इसमें काम करता है आयोग और कभी से लागू करता है इसके बारे में अफिसियल अपडेट आपको मिलेगी लेकिन हो सकता है कि इसमें थोड़ा बहुत समय लगे क्योंकि इस बार की जो पीटी अब इसका एक्जाम जो है सितंबर मां में करवाया जाएगा और इस पीटी के मादर में से आपको बहुत सारे रिकूडमेंट देखने को मिलने वाल लेकिन यह जो दोस्तों दो अपडेट है कि एक पीटी जो है साल भर में दो बार पीटी का आयोजन होगा और एक पीटी का जो वैलिट है वह तीन साल तक के लिए वैलिट रहेगा यह नियूस पीपर के मादर में से जानकारी मिली है तो दोस्तों आप लोग जो भी करते रहें टेक केर बाई बाई